दोस्तों hey guys, welcome to my channel Sun Teach. तो दोस्तों आज हम किसी एप्लीकेशन का रिव्यू नहीं करने जा रहे हैं। आज हम utter pradesh के रायबरेली ज़िले में एक behta का पुल है, उसी पुल की ब्लॉगिंग करने जा रहे हैं, जो कि ये पुल बहुत ही खूबसूरत है। इस पुल की ख़ास बात ये है कि इस पुल के नीचे से साई नदी बहती है और इसके ऊपर से शारदा नहर बहता है, जैसा कि आपको यहाँ पर हम अभी दिखाएंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये पुल कितना ही खूबसूरत ढंग से बनाया गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये है शारदा नहर जो इस पुल के ऊपर से होकर के गुजरता है, ये देखिए। और इस पुल के नीचे साई नदी बहती है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और यहाँ पर बहुत ही ये जो नदी है बहुत ही गहरी नदी है। और यहाँ पर भी देख लीजिए इस तरफ इस तरफ का नज़ारा ये देखिए, आप यहाँ पर देख सकते हैं। क्योंकि यहाँ पर रायबरेली में जो रहते हैं, जो इस पुल के बारे में जानते हैं, वो एक लोग एक बार ज़रूर देखने आते हैं इस पुल को, क्योंकि इस पुल को सभी लोग देखना चाहते हैं। इस पुल का अपना पुराना ही इतिहास है। इस पुल को श्रीमती इंदिरा गांधी ने बनवाया था, जब यहाँ पर रायबरेली में पानी की बहुत ही ज़्यादा किल्लत पड़ गई थी। तो
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And
तो दोस्तों हम अब उस स्थान पे आ गए हैं जहां पर साई नदी इस पुल के नीचे से गुजरती है। आप देख सकते हैं ये साई नदी है जो ये नीचे है, इसी पुल के नीचे से गुजरती है। और ये जो साई नदी है बहुत ही गहरी साई नदी है। और यहाँ पर ये रायबरेली का बाईपास अभी बन रहा है, काफ़ी दिनों से बन रहा है, अभी बन कर के तैयार हो जाएगा लगभग तीन चार सालों में।
on we'll go, Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
तो अब हम आ चुके हैं पुल के दूसरे छोर पर। आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत ही तूफानी जलधारा यहाँ पर बह रही है, क्योंकि ये बरसात का मौसम है। बहुत ही तेज़ी के साथ ये जो शारदा नहर है ये अभी चल रहा है, पानी से भरा हुआ है पूरे तरीके से। तो दोस्तों इस समय हम पुल के नीचे हैं। आप देख सकते हैं जो ये बगल में बह रही है ये साई नदी है और इसके ऊपर ये जो है ये behta ka pull है। इसी पुल की हो करके जो शारदा नहर है वो बहता है और इसके ऊपर भी रोड भी है जो आपको मैंने पहले दिखाया था। तो ये साई नदी है और आप नीचे का दृश्य भी देख सकते हैं पुल का कि कितनी अच्छी तरीके से, कितने मजबूत तरीके से ये पुल बना हुआ है और कितनी खूबसूरती से इस पुल को बनाया गया है। तो फ्रेंड्स, अगर हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर चैनल पे हमारे नए हो तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम ऐसी ही ब्लॉग से जुड़ी हुई वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। तो फिर मिलेंगे अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय, Take Care.